Hello friends, technical house में एक बार फिर से मैं यूसुफ पटेल आप सबका स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एंकर टैग। जी फ्रेंड्स, एंकर टैग बेसिकली तीन टाइप का टैग है, मतलब इसके तीन टाइप है, external tag, internal tag and mailto tag. Ji friends, मैं ये तीनों टाइप के बारे में डिटेल में बात करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो। फ्रेंड्स, एंकर टैग को दूसरी लैंग्वेज में हम लिंक सेट टैग भी बोल सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस टैग में मैं एक टाइटल दे देता हूँ यहाँ, एंकर टैग। ओके फ्रेंड्स, तो बेसिकली इस टैग में होता क्या है कि हम हमारे पेज पे एक टैग क्रिएट करते हैं, उसके अंदर हम हमने पहले कोई भी पेज क्रिएट किया हो, लाइक ए होम पेज है तो हमने उसके अंदर पेज नंबर वन क्रिएट किया तो उसकी लिंक दे देते हैं होम पेज में। तो कुछ इस टाइप का होगा फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ देखिए, मैंने image dot H T M L पहले हमने बनाया था, जो कि मैंने डेस्कटॉप पे ही सेव किया है, तो उसको मैं यहाँ टैग दे के दिखाता हूँ। हम इसको ए टैग में ही लिखते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ एच आर ई एफ, यानी कि एच का मतलब है हाइपर और आर ई एफ का मतलब है रेफरेंस, यानी कि हाइपर रेफरेंस बोलते हैं फ्रेंड्स इसको। और मैं यहाँ image dot H T M L लिख देता हूँ, image dot H T M L. Okay friends, तो आप यहाँ देख सकते हैं, मैं इसे रन करके दिखाता हूँ फ्रेंड्स। पहले मैं यहाँ कुछ लिख लेता हूँ कि क्लिक here. Okay friends, ये देखिए एंकर ओपन, यहाँ लिखा है क्लिक here, यानी कि मैं यहाँ मैं यहाँ इस पोर्शन पे आप देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ नीचे स्टार्ट के ऊपर यहाँ मैं यहाँ अगर कर्सर लेके जाऊँगा तो यहाँ उसका मतलब हमने जिस पेज की लिंक दी है उसका नाम भी यहाँ आ जाएगा पूरा पाथ के साथ। अब मैं इसे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए फ्रेंड्स, वो हमारा पेज जो दूसरा वाला था वो रन हो गया। तो अब इसके अंदर कई सारी प्रॉपर्टी है फ्रेंड्स, मैं दिखाता हूँ कैसी। तो मैं यहाँ टारगेट करता हूँ, मतलब इसमें प्रॉपर्टी ये है कि आप सकता है, यहाँ मैं प्लस करता हूँ, मतलब न्यू टैब ओपन करता है।
एक देख
देखिए फ्रेंड्स, मैं बहुत सारे न्यू टैब ओपन करता हूँ। तो इस तरह से मैं जब यहाँ यहाँ क्लिक here करूँगा तो हमारा न्यू टैब में ये वाला पेज जो है हमारा ये वाला वो न्यू टैब में ओपन होगा फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ अंडरस्कोर ब्लैंक ब्लैंक लिखता हूँ फ्रेंड्स। अब मैं इसे रन करता हूँ और ये देखिए ये न्यू टैब में ओपन हुआ फ्रेंड्स। आप जब भी यहाँ जाके इसे क्लिक करेंगे न्यू टैब में ही होगा ओपन फ्रेंड्स। और इस तरह से हम यहाँ भी ए टैग दे सकते हैं, ये देखिए।
क्लिक here मैं वन दे देता हूँ ताकि हमें पता चले दोनों डिफरेंस है। H R E F is equal to double inverted comma में हमें लिख देना है anchor tag anchor dot H T M L. Okay friends, अब देखिएगा फ्रेंड्स मैं इसे रन करता हूँ। ये देखिए यहाँ भी आ गया क्लिक here one, तो मैं वापस लेके जाएगा। देख सकते हैं फ्रेंड्स आप। और इसके अलावा एक और प्रॉपर्टी है फ्रेंड्स जो कि बाय डिफ़ॉल्ट है, अंडरस्कोर सेल्फ। ये बाय डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी है फ्रेंड्स, इनसे कुछ नहीं होगा, वही रन हो जाएगा। ये देख सकते हैं, मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। ये देखिए इसी पेज पे रन होगा फ्रेंड्स। ये देखिए यहाँ कोई नहीं नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा। अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। ये वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।